हेलो एवरीवन, मैं अरविंद Genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। पीटीटी 2022 दो वर्षीय बीएड की यहां पर जो प्रोसेस चल रही थी, जिसमें आपकी पहली अलॉटमेंट लिस्ट जारी हो गई थी और उसके बाद में फीस जमा कराने की जो तिथि है और जो रिपोर्टिंग करने की जो तिथि है या अपवर्ड मूवमेंट करने की जो तिथि है, उसमें काफ़ी बड़ा बदलाव यहाँ पर अभी कर दिया है। मतलब शेड्यूल में चेंज हो चुका है, आपकी जो डेट है उनको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो पीटीटी 2022 दो वर्षीय बीएड कोर्स का जो कंप्लीट यहाँ पर रिपोर्टिंग का जो टाइम है या इसके अलावा फीस जमा कराने का जो टाइम है उसको चेंज कर दिया है। तो नया शेड्यूल क्या है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, तो एंड तक आपको वीडियो को देखना है। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो है पूरा शेड्यूल चेंज हो गया है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि डेट एक्सटेंड होगी, हर बार होती है, इस बार भी होगी। तो यहाँ पर मैंने ये वेबसाइट को ओपन कर लिया है। दो वर्षीय बीएड काउंसलिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो बाईस हज़ार रुपये है अलॉटमेंट फर्स्ट काउंसलिंग के बाद में एडमिशन फी जो आपको जमा करानी है, जिसकी डेट क्या थी, पंद्रह तारीख थी, कल तक थी जो है, और उसको अभी बढ़ा दिया है और उसको अट्ठाईस तारीख कर दिया है, यानी अट्ठाईस अक्टूबर तक आप जो है फीस जमा करा सकते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पर अब जो है आप फी 28 अक्टूबर तक जमा करा सकते हैं और इसके अलावा जो कॉलेज रिपोर्टिंग है वो आप 31 अक्टूबर तक कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डेट को एक्सटेंड कर दिया है, बढ़ा दिया है। 15 अक्टूबर लास्ट डेट थी फीस जमा कराने की, उसको 28 अक्टूबर कर दिया। और जो आपके रिपोर्टिंग करने की टाइम थी वो 17 अक्टूबर थी, जिसको बढ़ाकर अब 31 अक्टूबर कर दिया। यानी इस महीने के अंत तक आप कॉलेज में रिपोर्टिंग करा सकते हैं। तो अभी काफ़ी टाइम मिल गया है। तो ऐसे विद्यार्थी जो उनको पहले ही लिस्ट में कॉलेज मिल गया है, जिन्होंने अभी तक फीस जमा नहीं कराया, तो बाईस हज़ार रुपये फीस जमा करा सकते हैं। इसके अलावा कॉलेज में रिपोर्टिंग कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट्स भी जमा करा सकते हैं। और इसके अलावा जो है अप्लाई फॉर अपवर्ड मूवमेंट, जिनको मनपसंद कॉलेज नहीं मिला पहले लिस्ट के दौरान, वो लोग अपवर्ड मूवमेंट करा सकते हैं। और अपवर्ड मूवमेंट की जो डेट है वो एक नवंबर हो गई है। क्या हो गई है दोस्तों? एक नवंबर आपकी अपवर्ड मूवमेंट की डेट हो चुकी है। इसके अलावा college allotment after upward movement, जैसे कि अपवर्ड मूवमेंट हो जाएगा आपका एक नवंबर तक और कॉलेज आपको मिलेगी तीन नवंबर को। अपवर्ड मूवमेंट का जो रिजल्ट है वो तीन नवंबर को आएगा, ठीक है। और उसका जो रिपोर्टिंग है वो आप कर पाएंगे चार नवंबर से लेकर सात नवंबर तक। तो ये पूरा शेड्यूल यहां पर चेंज हो चुका है। इस महीने फर्स्ट अलॉटमेंट लिस्ट की प्रक्रिया चलेगी। अब बड़ा सवाल ये है, जिनका पहली लिस्ट में नंबर नहीं आया उनका इंतजार अब बढ़ गया है। जिनका पहली लिस्ट में नंबर नहीं आया उन विद्यार्थियों का जो इंतजार है वो बढ़ चुका है। तो वो विद्यार्थी अब क्या करें, वो विद्यार्थी अब क्या करें, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब आपकी जो लिस्ट है वो 10 नवंबर तक आएगी। जी हां, सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट आपकी 10 से 15 नवंबर के बीच में आएगी। तो थोड़ा सा समय और बढ़ गया है, हो सकता है दिवाली की वजह से इन्होंने ऐसा किया हो और काफ़ी सारे विद्यार्थी हैं जिन्होंने फीस को जमा नहीं करवाया। तो सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट आपकी जो है वो 15 नवंबर तक आएगी, 10 से 15 नवंबर के बीच में आ सकती है। तो सभी को इंतजार करना है। अगर आपके 10 नंबर कम है, 15 नंबर कम है तो आपको कॉलेज मिल सकती है। अभी भी काफ़ी सारी जो सीट है वो वैकेंट है, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। तो पीटीटी 2022 दो वर्षीय बीएड काउंसलिंग यहाँ पर पूरा डिटेल है। अगर आपको यहाँ पर जो है प्रिंट अलॉटमेंट लेटर निकालना आप निकाल सकते हैं। इसके अलावा एडमिशन स्टेटस आप लोग चेक कर सकते हैं, सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो दो वर्ष बीएड का पूरे शेड्यूल यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब आप जो है यहाँ पर अट्ठाईस तारीख, 28 तारीख तक जो है फीस जमा करा सकते हैं, 28 अक्टूबर तक। और इसके अलावा जो है कॉलेज में रिपोर्टिंग 31 अक्टूबर तक आप लोग कर सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है। रिसेंटली अभी अपडेट आई है, आपका पूरा शेड्यूल चेंज हो चुका है। तो जिन विद्यार्थियों ने अभी तक जो है कॉलेज नहीं भरा है या इसके अलावा आपको जो है, अ, मतलब फीस जमा नहीं कराई है या रिपोर्टिंग नहीं किया है तो आप लोग कर सकते हैं। और इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।